नमस्ते प्रियर सेलर इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि उडान एप में RTS को कैसे चिनहित करें RTS को चिनहित करने के दो तरीके हैं RTS चिनहित करने का पहला तरीका उडान एप ओपन करें आपके Registered 4 Number से Login करें एक बार Login करने के बाद बाई और कोने पे क्लिक करें Your Orders पर क्लिक करें Pending Orders पर क्लिक करें और उसके बाद Order में Packing Pending पर क्लिक करें जिसे आप चिनहित करना चाहते हैं Select to Pack पर क्लिक करें फिर Request Pickup पर क्लिक करें अब जरूरी जानकारी डालें जैसे की Number of Packages Total Weight Invoice Number Invoice Amount Number of Item उसके बाद बाई और कोने के पास Pickup पर क्लिक करें अब हम RTS चिनहित करने का दूसरा तरीका देखेंगे उडान एप ओपन करें आपके Registered Phone Number से Login करें Your Biz पर क्लिक करें Orders पर क्लिक करें Pending Orders पर क्लिक करें और उसके बाद और में Packing Pending पर क्लिक करें जिसे आप चिनहित करना चाहते हैं Select to Pack पर क्लिक करें फिर Request Pickup पर क्लिक करें अब जरूरी जानकारी डालें जैसे की Number of Packages Total Way Invoice Number Invoice Amount Number of Item उसके बाद बाई और कोने के पास Pickup पर क्लिक करें अब हम देखेंगे Website द्वारा Ready to Ship कैसे चिनहित करें www.pudan.com मुलकात लें आपके Registered Phone Number से लॉग इन करें एक बार लॉग इन होने के बाद बाई और कोने पर क्लिक करें उसके बाद Pack & Ship Order पर क्लिक करें ओर्डर सिलेक्ट करें जिसे आप Ready to Ship RTS चिनहित करना चाहते हैं और Request Pickup पर क्लिक करें नए डायलोग बॉक्स में जरूरी जानकारी डालें और Request पर क्लिक करें अब जो ओर्डर आपने Request Pickup RTS चिनहित किया है वो आप Waiting for Pickup टैब में देख सकते हैं धन्यवाद है झाप आपने पर क्लिक करें जब एराँ झापने